मैं आचार्य विनोद श्रीमाली जी आज आपके लिए कुछ विशेष बातें बताने जा रहा हूं कि किस प्रकार कोई हम पर कैसे जादू टोना कर देता है और हम उसके असर में कैसे आ जाते हैं। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे हम उस जादू टोने के असर को खत्म कर सकते हैं। इस मंत्र को जपने से हम स्वयं ही अपने ऊपर किए जादू टोने को खत्म कर सकते हैं। तो कृपया ध्यान से सुनिए, ये है टोना टोटके के असर को तुरंत खत्म करने का अचूक उपाय। कई लोग ईर्ष्या, द्वेष व अन्य नकारात्मक चीजों से घिरे हुए हैं, उन्हें दूसरों की कामयाबी अच्छी नहीं लगती, वे मन ही मन उनका बुरा सोचने लगते हैं। कभी कभी तो वे दूसरों को नीचे गिराने के लिए जादू टोना का भी सहारा लेते हैं। इससे सामने वाले की तरक्की प्रभावित होती है। इन सभी से बचने के लिए एक अचूक उपाय है जिसका नाम शाबर मंत्र है। ऐसे दूर करें टोने टोटके का असर। इस मंत्र की खासियत है कि ये तत्काल प्रभाव देता है। इस मंत्र के शब्द इतने प्रभावशाली हैं कि ये आपकी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए आपके पसंदीदा देवी देवता का आवाहन करते हैं, तभी ईश्वर स्वयं कार्य के लिए रास्ता बनाते हैं। इस मंत्र के शब्दोच्चारण मात्र से ही ये आपकी रक्षा करता है। शाबर मंत्र। शाबर मंत्र के मूल प्रवर्तक शिव जी हैं। उन्होंने ये मंत्र माता पार्वती को सुनाया था। इसके बाद बाबा गोरखनाथ और गुरुवार मच्छंदरनाथ ने इस मंत्र का विस्तार किया। उन्होंने इसे नया रूप देकर प्रस्तारित किया। शबर मंत्र बहुत ही सरल होते हैं, जैसे ओम शिव गुरु गोरखनाथाय नमः, ओम शिव गुरु गोरखनाथाय नमः, ओम शिव गुरु गोरखनाथाय नमः, ओम शिव गुरु है गोरखनाथाय नमः, ओम शिव गुरु गोरखनाथाय नमः। ये एक सिद्ध शबर मंत्र है। विधि विधान शबर मंत्र को जपने के लिए खास विशेष विधि विधान नहीं है। हालांकि इस मंत्र का जप स्नान के बाद करना उत्तम रहता है। यदि आप सुबह इसका जप करें तो ज्यादा फलकारी होता है और अगर आपके पास समय नहीं है तो शाम को धुले हुए वस्त्र पहनकर रात्रि के भोजन से पहले इस मंत्र का जप करें। इस मंत्र को श्रद्धा पूर्वक और भगवान भोलेनाथ पर संपूर्ण विश्वास रखकर इस मंत्र का जप करें। इससे आपको तुरंत ही लाभ होगा। अगर हमारे द्वारा दी जा रही जानकारी आपको पसंद आ रही हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा।